Hello everyone, welcome back to my channel vlog with Khushboo Singh. So I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए ये वाला मेकअप लुक एंड ये बहुत ही सुंदर दिख रहा है, बहुत ब्यूटीफुल दिख रहा है और बहुत ही ईजी मैंने इसे वेयर किया है आप लोगों के लिए और आई मेकअप बहुत ही सुपर्वली निकल के आया है। सो गाइज आप इसे डे मेकअप लुक में भी यूज़ कर सकते हैं या नाइट मेकअप लुक में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ओके गाइस तो मेकअप में सबसे पहले जो स्किन केयर होती है वो मैंने कर लिया था मॉर्निंग में ही और अब मैं बस थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र अपने फेस पे अप्लाई करूँगी क्योंकि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हैं और आपके फेस को बहुत ही ज़्यादा नरिशमेंट की ज़रूरत होती है, बहुत ही ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। सो, सुबह में जब मैंने लगाया था मॉइस्चराइज़र तो मैं मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मुझे एक बार अभी थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना चाहिए तो मैं सबसे पहले अप्लाई करूँगी अपना मॉइस्चराइज़र। और आप सबको पता है कि मैं पॉन्ड्स मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ बट कभी कभी मैं इमामी का जो मिल्क केसर आता है मॉइस्चराइज़र मैं वो भी अप्लाई कर लेती हूँ। तो बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है इन द विंटर. सो ये वाला जो इमामी की ये मलाई केसर कोल्ड जो ये रेंज है, मैं कभी कभी इसे भी सर्दियों में अप्लाई कर लेती हूँ। ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। तो सबसे पहले अपने फेस को थोड़ा सा मॉइस्चराइज करेंगे ताकि हमारा जो बेस है वो अच्छे से निकल के आए। हम यहाँ पे यूज़ करेंगे लिप बाम क्योंकि लिप्स पता है ड्राई हो जाएँगे और ड्राई रहेंगे तो फिर जब हम इस पर लिपस्टिक अप्लाई करेंगे तो ये बहुत ही गलत है, हमारे लिप्स को बहुत ज़्यादा वो हार्म कर देंगे, हमारे लिप्स का कलर भी अजीब सा हो जाता है और ड्राइनेस की वजह से जो लिपस्टिक है वो उभर के नहीं आएगी हमारे। और ये सब कुछ हो गया है। यहाँ पे मैंने अपने फेस को भी अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया और लिप्स को भी मॉइस्चराइज कर लिया। तो आप किसी भी सीज़न में मेकअप करें, प्लीज़ आप इस स्टेप को कभी भी स्किप मत कीजिए। सबसे पहले हम अपना आई मेकअप कंप्लीट करेंगे। आई मेकअप में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डार्क पॉप ऑफ कलर्स मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये एक Indian wedding guest makeup look है। तो आप चाहें तो लेडीज़ हैं, शादीशुदा हैं या लड़कियां हैं आप, या कॉलेज गोइंग गर्ल हैं या स्कूल गोइंग गर्ल हैं, आपको मेकअप के बारे में कुछ भी नहीं पता है, आप बिल्कुल ज़्यादा प्रो नहीं हैं, कुछ भी नहीं पता आपको, सो आप मिनिमम चीज़ों के साथ बहुत ही अच्छा सा मेकअप क्रिएट कर सकती हैं। और किस तरीके से कर सकती हैं, क्योंकि वेडिंग सीजन चल रहा है, सर्दियां भी हैं और शादियां भी हैं, सो इसके लिए मैं ये वाला वीडियो आप लोग के लिए लेकर के आई हूँ। अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे आप लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से आप मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आई मेकअप के लिए हम सबसे पहले यूज़ करेंगे swiss beauty का concealer. एंड गाइज मैं यहाँ पे किसी भी प्रोडक्ट की कोई भी मैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ। अगर आपका फेस बहुत अच्छा है, फ्लॉलेस है, किसी भी एक्ने वगैरह के मार्क्स नहीं है आपके फेस पे, या आपके अंडर आई मतलब जो सर्कल है वो नहीं है, या आपके अपर जो आईज है वो भी पिगमेंटेड नहीं है, आ, काले काले से नहीं है, अच्छी है, अगर आपकी स्किन बहुत अच्छी है तो भगवान आपके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहरबान है, आपकी स्किन बहुत अच्छी है, आपको कंसीलर की कोई ज़रूरत नहीं है। बट अगर थोड़े बहुत से पिगमेंटेशंस हैं आपके स्किन पे या एक्ने वगैरह के मार्क्स हैं तो उसे हाइड करने के लिए आप कलर करेक्टर या फिर आप कंसीलर को यूज़ कर सकती हैं। सो, मैं आई मेकअप के लिए कंसीलर को यूज़ करूँगी। सबसे पहले आई मेकअप कर लेने से क्या होता है कि जो भी फॉल आउट वगैरह होंगे वो आपके फेस पे रहेंगे। तो जब आप अपना बेस करेंगे तो वो सब कुछ अच्छे से क्लीन करके फिर आप अपना बेस करेंगे। अगर पहले हम बेस कर लेते हैं, फिर अगर आई मेकअप करते हैं और आई मेकअप के बाद जो भी फॉल आउट होते हैं फेस पे जो भी उसके पार्टिकल्स वगैरह जो भी गिरते हैं तो फिर उन्हें क्लीन करना मुश्किल हो जाता है और आपकी मेहनत जो है वो दुगनी हो जाती है। तो उसके लिए हमें चाहिए एक ब्यूटी ब्लेंडर इसे अच्छे से ब्लेंड करने के लिए। सबसे पहले मैंने लगा लिया थोड़ा सा कंसीलर अपनी आईज पे, देन हम इसे ब्लेंड करेंगे। तो ब्लेंड करने का क्या तरीका होता है वो आप देखिए, आप एक स्पॉन्ज को ले लीजिए, इसे गीला कर लीजिए, अच्छे से निचोड़ लीजिए। इसे पूरे फेस पे स्प्रेड नहीं करना है, जहाँ पे कंसीलर लगाया है सिर्फ उतने ही दूर में हमें इसे डैप डैप मोशन में करना है। यहाँ पे मेरा कंसीलर अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। अब हम इसे सेट करेंगे विद द लूज पाउडर. आज मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का लूज पाउडर और इसकी हेल्प से हम इसे सेट करेंगे। और जब इस पर क्रीज पड़ जाएगी तो जो भी आप मेकअप करेंगे वो सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाएंगी। जो भी इस पर प्रोडक्ट हम यूज़ करेंगे तो वो सारे प्रोडक्ट्स इकट्ठे हो जाएंगे, क्योंकि ये क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट है तो ये अच्छा नहीं लगेगा, वहाँ पे फिर गीला गीला सा लगेगा। तो अभी यहाँ पे क्रीज आ गई तो हम इसे अच्छे से पहले अच्छे से पहले ब्लेंड कर लेंगे फिर से एक बार सेम ब्लेंडर की हेल्प से। हम इसको सेट कर रहे हैं। उसके बाद हम अपने स्किन टोन से एक शेड डार्कर शेड लेंगे। सो ये मैं यहाँ पे अपना यूज़ कर रही हूँ glam 21 का eyeshadow palette. इसका रिव्यू वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके आप इसको देखिए। तो मैं इसमें से यूज़ कर रही हूँ, ये एक कोरल पिंक शेड है, इसको आज मैं यूज़ कर रही हूँ और इसे मैं सबसे पहले अपनी क्रीज लाइन पे करूँगी। तो ये है हमारा क्रीज और बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे ब्लेंड करना है। तो एक पिंकिश ब्राउन शेड है ये, इसे लेकर के भी हम अपने सेम इस क्रीज लाइन को थोड़ा सा और डिफाइन करते हुए पहले हमें आपको दिख रहा है डिफरेंस, ये वाली आंख कितनी सुंदर लग रही है। ये थोड़ा सा ब्राउनिश शेड है, I hope कि आप लोगों को दिख रहा होगा। और इसे हम यहाँ पे अपने आउटर वी पे अच्छे से इसे यहाँ पे ब्लेंड करके देन अंदर की तरफ़ ले जाएँगे। ब्लेंड करेंगे, देन अंदर ले जाएँगे, ब्लेंड करेंगे और अंदर लेके जाएँगे। बहुत ही सिंपल है गाइस, कुछ भी नहीं करना है। मतलब आपको सिर्फ अपनी ब्लेंडिंग पे ही टाइम देना है और आपका जो कलर सिलेक्शन है आईज़ के लिए वो बहुत ही आ, अच्छा होना चाहिए। मतलब आपका कलर सिलेक्शन अगर अच्छा होगा कि कौन से कलर्स आपको पिक करने हैं तो आपका आई मेकअप बहुत ही सुंदर होगा। या सो देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने पैलेट से एक बिल्कुल ही लाइटर शेड पिक कर रही हूँ अपने फिंगर पे और अब मैं इसे अपनी आईलिड के ऊपर लगा लूँगी। अभी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे आईलाइनर अपनी आँखों पे। बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी हाइपर कर्ल मस्कारा अपने आई लैशेस के लिए। अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप फॉल्स आई लैशेस भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ। और याद रखिए कि आपको लोअर आई लैशेस पे नहीं अभी अप्लाई करना है है मस्कारा, क्योंकि हमने अभी अपना बेस नहीं किया है। सो फटाफट से अपना बेस कर लेते हैं। बेस के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अपना मेबेलिन का satin skin dream silky liquid foundation और इसमें मेरा शेड है ट्वेंटी थ्री और ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है। बस थोड़ा सा फाउंडेशन चाहिए और ये फुल कवरेज देता है। बस इतनी सी क्वांटिटी मैंने यूज़ की हुई है और आप इसका कमाल देखिएगा और बहुत ही परफेक्ट है ये मेरे स्किन टोन के साथ, बहुत ही परफेक्ट है। तो सेम ये जो ब्यूटी ब्लेंडर से हमने अपने कंसीलर को ब्लेंड किया था, इसकी हेल्प से हम इसे भी ब्लेंड कर देंगे। नाउ अब हम यूज़ करेंगे अपना फिटमी का कॉम्पैक्ट। ये है फिटमी का कॉम्पैक्ट, बहुत ही अच्छा कॉम्पैक्ट है, अच्छी कवरेज देता है। लेकिन मैं इसके एक चीज़ से बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ क्योंकि यहाँ पे ये मिरर नहीं देते हैं, तो मुझे लगता है कि ये बिल्कुल ही बेकार है, क्योंकि अगर मिरर होता तो हम औरतों के लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता इसे यूज़ करना और इसे कैरी करना, ताकि हमें अलग से एक्स्ट्रा कोई मिरर हमें कैरी नहीं करना पड़ता।
सो चलिए अभी ठीक है, अभी हम इसे अपने दूसरे मिरर में देख के इसे लगा लेते हैं। सो ये मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का, Maybelline Fit Me का कॉम्पैक्ट पाउडर। ओके, अब थोड़ा सा कर लेते हैं अपने फेस को कॉन्टोर, क्योंकि जब हम फाउंडेशन वगैरह यूज़ कर लेते हैं तो हमारा जो फेस है वो पूरा एकदम ऐसे मोटा मोटा सा दिखने लगता है और हमारे जो भी फीचर्स होते हैं वो थोड़े से हाइड हो जाते हैं। तो इसके वजह लिए कॉन्टोरिंग बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ कुछ इस टाइप का ब्रश और इस पर मैंने ले लिया अपना थोड़ा सा प्रोडक्ट एंड then हमें अपने चीक्स को या अपने मुंह को ऐसे बनाना है। सो ये हो गया हमारा blush कंप्लीट। मैंने यूज़ किया है यहाँ पे स्टे Quirky के डबल ड्यू blush और ये बहुत ही अच्छा blush है, ये देख सकते हैं। और हमें इसे हमेशा अपने एप्पल ऑफ the cheeks पे और थोड़ा सा इसे ऊपर की तरफ ऐसे आपको लिफ्ट करना है। और थोड़ा सा मुझे नोज़ पे भी अच्छा लगता है, सो मैंने अप्लाई कर लिया है। ये है स्टे Quirky के blush. तो यहाँ पे लगभग सारा कुछ मेरा कंप्लीट हो गया। अब बच गया मेरी लिपस्टिक। तो लिपस्टिक से पहले, लिपस्टिक और highlighter के पहले मैं यूज़ करना ज़्यादा पसंद करती हूँ मेकअप फिक्सर। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ swiss beauty का मेकअप फिक्सर, जो कि बहुत ही रिजनेबल प्राइस में है और बहुत ही अच्छा setting spray है। सो इसे आपको थोड़ा सा अपने से दूर रखना है एंड then और इसे सेल्फ ड्राई होने देना है। उसके बाद थोड़ा सा इसको सूखने दीजिए। सूखने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से आपको सिर्फ ऐसे ऐसे डैब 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 करना है, सिर्फ बस, और कुछ भी नहीं। तो ये बहुत ही आसानी से हमारे स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा और हमारे प्रोडक्ट्स जो हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा पाउडरी पाउडरी से लग रहे थे। ओके, मैंने तो अभी तक अपने आईब्रोज भी फिल इन नहीं गाइस। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि मेरा मेकअप हो चुका है, लेकिन इसमें कुछ कमी है, जिस कमी की वजह से ये जो मेकअप है वो पूरा का पूरा कंप्लीट नहीं लग रहा। यस, वो है हमारे आईब्रोज। तो हम अभी सबसे पहले अपने आईब्रोज को फिल इन करेंगे with the help of Blue Heaven Aristo brown pencil styler. इसमें एक तरफ आपको मिलता है एक तरफ आपको मिलता है स्पूली, ये स्पूली है जिसकी हेल्प से आप अच्छे से अपने आईब्रोज़ को पहले इवन करेंगे, जैसे कि बाल जो है वो सारे एक तरफ अच्छे से हो जाते हैं स्पूली की हेल्प से। और इसकी हेल्प से आप जो प्रोडक्ट इस पे यूज़ करेंगे वो अच्छे से ब्लेंड भी हो जाता है, कहीं कम ज़्यादा अगर रह गया हो तो वो बराबर हो जाता है। और एक तरफ आपको मिलता है प्रोडक्ट। या तो चलिए सबसे पहले फिल इन कर लेते हैं अपने आईब्रोज को। बहुत ही हल्के हाथों से आपको अपने आईब्रोज को फिल इन करना है, जैसा कि मैं कर रही हूँ। सबसे पहले सिर्फ नीचे एक आपको लाइन ड्रॉ करनी है। ये गाइस, तो यहाँ पे हो चुका है मेरा कंप्लीट आईब्रो और बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी अपना highlighter जो कि है swiss beauty का, और मैं इसे अपने फिंगर से ही लगाना बहुत ही अच्छा समझती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा ये इम्प्रेशन इसका आता है। लगाऊंगी अपना फेवरेट लिपस्टिक और ये है पर्पल की मिनीज लिपस्टिक, और मैंने इसमें से आज चूज़ किया है कोरल पिंक शेड, क्योंकि मैं थोड़ा सा लाइट लाइट सा मैंने मेकअप किया है तो मैं इसे बहुत ही ज़्यादा सिंपल और सटल रखना चाहती थी, इसलिए डार्क कलर का मैंने सिलेक्शन नहीं किया है। तो यहाँ पे सारा बेस मेकअप हो चुका है। अब लास्ट में हम अपने अंडर आइज़ को, मतलब लोअर आई लैशेज़ के पास हम थोड़ा सा ये कलर्स ले करके और इस तरह का एक छोटा सा ब्रश होना चाहिए और उस ब्रश की हेल्प से हम अपनी लोअर आई लैशेज़ के बिल्कुल नीचे नीचे वाटर लाइन पे हम इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इससे हमारे जो आइज़ है वो कंप्लीट लगती हैं। और then फिर हम अपने लोअर आई लैशेज़ पे भी मस्कारा लगा लेंगे, क्योंकि हमने अभी तक इसे नहीं अप्लाई किया क्योंकि हमारा बेस कंप्लीट नहीं हुआ था, तो इससे हमने लास्ट के लिए बचा के रखा था। हे गाइस, सो ये है मेरा final look and I hope कि आप लोग को मेरा ये वीडियो, मेरा ये मेकअप ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। मैंने अपने इस वीडियो में सारी चीज़ें, सारे मेकअप ट्यूटोरियल्स आप लोग के साथ मैंने शेयर किया है और मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं एक एक चीज़ आप लोगों के साथ detail में और अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर सकूं।
सो आई होप कि हर चीज़ आप लोगों तक बहुत ही आसानी से पहुंची होगी और आप लोग को सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। सो, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि वेडिंग सीजन चल रहा है गाइस, हो सकता है मेरी ये वीडियो किसी ना किसी के लिए हेल्पफुल हो जाए और थोड़ी यूजफुल हो जाए। सो ठीक है, मिलते हैं फिर मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए be positive, stay home, stay healthy, bye bye everyone.